नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। राजस्थान विधानसभा चुनाव में नामांकन वापसी के अंतिम दिन कांग्रेस को तगड़ा झटका लगा है। देर शाम पूर्व महापौर रामेश्वर दाधीच ने भाजपा का दामन थाम लिया। दाधीच को अशोक गहलोत का बेहद करीबी माना जाता है। गुरुवार रात जयपुर में भाजपा के मीडिया सेंटर में गजेंद्र सिंह शेखावत ने उन्हें भाजपा की सदस्यता ग्रहण करवाई। वहीं राजस्थान में बगावत से जूझ रही कांग्रेस की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। बगावती तेवर थमने के लिए कांग्रेस की ओर से चलाया गया मिशन 25 भी बेअसर नजर आ रहा है। गुरुवार शाम पार्टी को एक और बड़ा झटका लगा जब पूर्व महापौर रामेश्वर दाधीच ने BJP का दामन थामने का ऐलान कर दिया। नामांकन वापसी के आखिरी दिन किया गया ये ऐलान कांग्रेस की मुश्किलें और भी बढ़ा सकता है। राजस्थान cmashokgehlot के करीबी माने जाने वाले पूर्व महापौर रामेश्वर दाधीच गुरुवार शाम भाजपा में शामिल हुए। जयपुर के मीडिया सेंटर में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने उन्हें पार्टी की सदस्यता ग्रहण करवाई। इस दौरान राज्यसभा सदस्य राजेंद्र गहलोत भी मौजूद रहे। रामेश्वर दाधीच के साथ ही दौसा के पूर्व जिला प्रमुख विनोद शर्मा ने भी भाजपा की सदस्यता ग्रहण की। पूर्व महापौर रामेश्वर दाधीच ने सुरसागर विधानसभा से कांग्रेस से टिकट के लिए दावेदारी की थी। हालांकि पार्टी से टिकट नहीं मिलने पर उन्होंने बागी होकर बतौर निर्दलीय सुरसागर विधानसभा से नामांकन भी किया था। इसके बाद गुरुवार को अपना नामांकन वापस ले लिया। देर शाम राज्यसभा सांसद राजेंद्र गहलोत दाधीच को विशेष विमान से लेकर जयपुर पहुंचे। यहां उन्होंने भाजपा में शामिल होने का ऐलान कर दिया। रामेश्वर दाधीच ने कांग्रेस से बगावत कर नामांकन पत्र दाखिल किया था। गुरुवार को जब उन्होंने नामांकन वापस लिया तो ये माना गया कि शायद कांग्रेस के दिग्गज नेताओं का प्रयास काम कर गया है। हालांकि बाद में ये साफ हुआ कि दाधीच तो नामांकन वापस लेने के बाद कांग्रेस को छोड़कर BJP में शामिल हो गए हैं।